कामयाबी समय मांगती है और हम छोड़ देते हैं, और यही कारण है कि हमारी ज़िंदगी के अंदर हम अपने सपनों को पूरा नहीं कर पाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Vishal Singh Gurukul training and consultancy services की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं आज बात करने वाला हूं कि क्यों बहुत सारे लोग अपनी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो पाते हैं। उसका सबसे बड़ा कारण क्या है? उसका सबसे बड़ा कारण है अर्ली गिव अप। जल्दी छोड़ देते हैं। जब उनको सफलता मिलने वाली रहती है, बस वो अंत समय में आकर गिव अप कर देते हैं, छोड़ देते हैं और इसीलिए वो अपनी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो पाते हैं। एक बात ध्यान रखने की ज़रूरत है कि किसी भी चीज़ को करने के लिए समय लगता है। आपने ताजमहल देखा होगा, क्या लगता है इतनी खूबसूरत इमारत एक दिन के अंदर तैयार हो सकती है? बिल्कुल नहीं। एक हज़ार मजदूरों ने 22 साल के अंदर मिलकर इतनी खूबसूरत इमारत को तैयार किया है और आज इसी मेहनत के कारण पूरी दुनिया के अंदर ताजमहल की एक अलग जगह है लोगों के दिलों में। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी के सपने को पूरा करें जो बहुत बड़े हैं, तो वो एक रात में पूरे नहीं होंगे। आपको समय देना पड़ेगा, आपको उसके पीछे मेहनत करनी पड़ेगी और ज़्यादातर लोग ये करने को तैयार नहीं हैं। मैं बहुत सारे लोगों को मिलता हूं तो लोग ये कहते हैं कि रातों रात मेरी ज़िंदगी बदल जानी चाहिए, रातों रात ओवरनाइट मुझे कामयाबी मिलनी चाहिए। किसी एक रिपोर्टर ने किसी सफल इंसान को पूछा कि आपकी कामयाबी तो रातों रात आपको मिल गई, तो उसने कहा जी हाँ, लेकिन ये रात 22 साल की थी, 25 साल की थी। मतलब कि आपकी ज़िंदगी के अंदर अगर आपको कामयाब होना है तो आपको भी समय देना ही पड़ेगा। बहुत सारे सफल लोगों को मिलने के बाद मैंने एक चीज़ तो देखी है कि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर किसी भी एक इंडस्ट्री में कम से कम 10 से 20 साल लगाए हैं, तब वो अपनी ज़िंदगी में सफल हुए हैं। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर कामयाब होना चाहते हैं किसी भी इंडस्ट्री में, तो आपको 10 से 20 साल उस इंडस्ट्री को देना ही पड़ेगा। अगर इसके पहले आप गिव अप कर देते हैं, छोड़ देते हैं, तो आपके उस इंडस्ट्री में कामयाब होने के कोई भी चांसेस नहीं है। आज कितनी भी इंटरनेशनल कंपनियों का आप रिसर्च कर लीजिए, अगर उन्होंने पूरी दुनिया के अंदर अपना बिजनेस बनाया है तो कहीं ना कहीं उनको कम से कम इस प्रोसेस में 20 साल का समय तो लगा ही है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप भी ज़िंदगी में कामयाब हो तो आपको भी समय देना पड़ेगा, आपको जल्दी छोड़कर भागना नहीं चाहिए, नहीं तो आप आपकी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो पाएंगे। मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि क्यों हमें समय देने की ज़रूरत है, क्यों हमें समय देना चाहिए, क्यों हमें जल्दी नहीं छोड़ना चाहिए। उसके तीन कारण हैं, जिसमें सबसे पहला कारण है अच्छी समझ के लिए। जब तक आप जिस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं उसकी अच्छी समझ नहीं होगी, तब तक उस इंडस्ट्री में आपको कामयाब होना बहुत ही मुश्किल है। एक बात ध्यान रखना, आप जिस भी फील्ड में काम कर रहे हैं, आप जब तक उस इंडस्ट्री के अच्छे एक्सपर्ट नहीं बनेंगे, आपको पूरी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, तब तक आपकी ज़िंदगी में उस इंडस्ट्री में कामयाब होना मुश्किल है। दूसरा कारण, आपको पर्टिकुलर उस फील्ड के अंदर माहिर बनना पड़ेगा, एक्सपर्ट बनना पड़ेगा। आपको हर छोटी बड़ी चीज़ जाननी पड़ेगी, हर उस इंडस्ट्री के बारे में अच्छे बुरी चीज़ों को समझना पड़ेगा और जब तक आप उस फील्ड में माहिर नहीं बनेंगे आपकी ज़िंदगी के अंदर उस फील्ड में कामयाब होना आपको मुश्किल है। और तीसरा है आपको जड़ से मजबूत बनाने के लिए। जब तक आप अपनी ज़िंदगी में उस फील्ड में जड़ से मजबूत नहीं होंगे तब तक आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकते हैं। चाइनीज़ बाम्बू के बारे में आपने सुना होगा। चाइनीज़ बाम्बू एक ऐसा पेड़ है जिसको ज़मीन में बोया जाए तो पाँच साल के अंदर वो सिर्फ नौ इंच बड़ा होता है। पाँच साल में सिर्फ नौ इंच बड़ा होता है और आने वाले नौ हफ्तों के अंदर अस्सी फीट लंबा होता है। मतलब कि जब तक आपका जड़ मजबूत नहीं होगा तब तक आप ग्रो नहीं कर पाएंगे। तो ये तीन वजह मैंने आपको बताई कि आपको आपकी ज़िंदगी में इसीलिए कामयाब होने में समय लगता है क्योंकि ये तीनों चीज़ें हैं। आपको उस इंडस्ट्री के अंदर अच्छी समझ होनी चाहिए, आपको उस इंडस्ट्री का एक्सपर्ट बनना पड़ेगा और आपको अपनी जड़ों को मजबूत करना पड़ेगा। अगर ये तीन चीज़ें आप कर सकते हैं तो आपकी ज़िंदगी को हर मोड़ पर आप कामयाब कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए अपने हर दोस्तों तक जिनको देखकर आपको लगता है कि ये भी कामयाब होना चाहिए। Thank you so much, wish all the best, धन्यवाद।